नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए Jharkhand के टॉप पच्चीस प्रमुख खबर जानते हैं।
Jharkhand की ग्यारह सौ सत्ताईस पंचायतों में आज पहले चरण का चुनाव। Jharkhand में पंचायत चुनाव के पहले चरण के लिए चुनाव चौदह मई दो हज़ार बाईस को होगा। राज्य के इक्कीस जिलों के ग्यारह सौ सत्ताईस पंचायतों में आज वोटिंग है। बता दें, इस चुनाव में सोलह हज़ार सात सौ सत्तावन पदों के लिए उनचालीस हज़ार पाँच सौ तेरह प्रत्याशी चुनावी मैदान में अपना किस्मत आजमा रहे हैं। पहले चरण की काउंटिंग सत्रह मई को है। Jharkhand के इक्कीस जिलों के बहत्तर प्रखंड की ग्यारह सौ सत्ताईस पंचायतों में आज पहले चरण की वोटिंग है। इसके तहत रांची के अलावा dumka, धनबाद, बोकारो, रामगढ़, लोहरदगा, गुमला, सिमडेगा, पश्चिमी सिंहभूम, सरायकेला, खरसावां, पूर्वी सिंहभूम, गढ़वा, पलामू, लातेहार, चतरा, हजारीबाग, गिरिडीह, देवघर, गोड्डा, साहिबगंज और पाकुड़ जिले में चुनाव संपन्न होगा। Jharkhand में उन्नीस मई तक बारिश के आसार। Jharkhand के गुमला, सिमडेगा, dumka, गिरिडीह, जामताड़ा, साहिबगंज, पाकुड़, देवघर एवं गोड्डा जिले के कुछ भागों में मौसम का मिजाज बदलेगा। यहां मेघ गर्जन के साथ बारिश होगी। इस दौरान वज्रपात की भी आशंका है। इस क्रम में तेज हवाएं भी चल सकती है। इसे लेकर मौसम विभाग ने येलो अलर्ट जारी किया है। उन्नीस मई तक राज्य में हल्के से मध्य दर्ज की बारिश के आसार हैं। Jharkhand प्राथमिक व मध्य विद्यालयों में शिक्षकों की नियुक्ति के लिए होगी परीक्षा। राज्य में प्राथमिक व मध्य विद्यालय में शिक्षकों की नियुक्ति के लिए अब परीक्षा होगी। Jharkhand शिक्षक पात्रता परीक्षा सफल अभ्यर्थी परीक्षा में शामिल होंगे। राज्य में अब शिक्षकों की नियुक्ति सहायक आचार्य के नाम से की जाएगी। बता दें, दस वर्ष की सेवा के बाद सहायक आचार्य सहायक शिक्षक के पद पर प्रोन्नति पा सकेंगे। राज्य में वर्ष दो हज़ार बारह में बनी प्राथमिक शिक्षक नियुक्ति नियमावली में बदलाव किया गया है। राज्य में प्राथमिक व मध्य विद्यालय में शिक्षकों की सीधी नियुक्ति हुई थी, जिसमें मैट्रिक, इंटर, स्नातक, शिक्षक प्रशिक्षण व Jharkhand शिक्षक पात्रता परीक्षा के अंक के आधार पर मेधा अंक तैयार किया गया था। इसके आधार पर नियुक्ति की गई थी। कक्षा एक से पाँच व छः से आठ में शिक्षक नियुक्ति के लिए अलग अलग परीक्षा ली जाएगी। आई ए एस पूजा को जेल में काटने लगे मच्छर तो हाई कोर्ट ने जेल में फॉगिंग मशीन भेजने को कहा। Jharkhand हाई कोर्ट की एकल पीठ में अवमानना के एक मामले में राज्य के मुख्य सचिव कोर्ट में ऑनलाइन पेश हुए थे। सुनवाई के दौरान जज ने मुख्य सचिव से मौखिक रूप से कहा कि आज अखबार में एक खबर छपी है। खबर का जिक्र करते हुए कहा कि एक सीनियर आई ए एस जेल गई तो उन्हें मच्छर काटने लगे। जेल में उन्हें गंदगी दिखी तो उनको गुस्सा आ गया और उन्होंने वहां मौजूद कर्मचारियों को फटकार लगा दी।
बता दें, आई ए एस ने कहा कि किस बात का वेतन लेते हैं, वेतन लेते हैं तो काम क्यों नहीं करते। जज ने मुख्य सचिव से कहा है कि जब अधिकारी उच्च पदों पर काम करते हैं तो इस दौरान वे व्यवस्था क्यों नहीं सुधारते। जब खुद पर बीतती है तो सब कुछ नजर आने लगता है। अदालत ने कटाक्ष करते हुए मुख्य सचिव से कहा है कि जेल में फॉगिंग मशीन भेज दीजिए ताकि वी I P के साथ आम कैदियों को भी मच्छर से कुछ राहत मिल जाए। पावर में लौटे तेज तर्राज ए डी जी अनुराग गुप्ता। दो साल तक सस्पेंड रहे Jharkhand पुलिस के तेज तर्राज I P S अधिकारी अनुराग गुप्ता ए डी जी एक बार फिर से पावर में लौट आए हैं। राज्य सरकार ने उनकी पोस्टिंग कर दी है। उन्हें ए डी जी प्रशिक्षण के पद पर तैनात किया गया है। ए डी जी अनुराग गुप्ता पहले भी Jharkhand पुलिस में अहम जिम्मेदारी निभा चुके हैं। बता दें, शुक्रवार को मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन की सरकार ने उनकी ए डी जी ट्रेनिंग के पद पर पोस्टिंग कर दी है। गृह कारा एवं आपदा प्रबंधन विभाग की ओर से जारी की गई अधिसूचना के मुताबिक ए डी जी अजय सिंह को ए सी बी का अतिरिक्त प्रभार दिया गया है। पूजा सिंघल, पति अभिषेक झा और सी ए सुमन के सारे बैंक खाते फ्रीज। निलंबित आई ए एस अधिकारी पूजा सिंघल, उनके पति अभिषेक झा व चार्टर्ड अकाउंटेंट सुमन कुमार के संबंधित सभी बैंक खाते में लेन देन बंद कर दिया गया है। ई डी ने छह मई को इससे संबंधित देश के पांच राज्यों के बीस से अधिक ठिकानों पर छापेमारी में मिली अनियमितता के बाद बैंकों से सभी संबंधित खातों को फ्रीज करने के लिए पत्राचार किया था। अब उनके खाते से अगले आदेश तक किसी भी तरह की लेन देन नहीं होगी। बताया जा रहा है कि आरोपित के बैंक खातों में काफ़ी पैसे जमा हैं। राष्ट्रीय जूनियर हॉकी प्रतियोगिता के लिए Jharkhand टीम घोषित। कोविलपट्टी तमिलनाडु में सत्रह से अट्ठाईस मई तक आयोजित होने वाली बारहवीं हॉकी इंडिया राष्ट्रीय जूनियर पुरुष हॉकी प्रतियोगिता के लिए Jharkhand टीम की घोषणा शुक्रवार को कर दी गई है। टीम में अठारह खिलाड़ी शामिल हैं जो शनिवार को तमिलनाडु के लिए रवाना होंगे। बता दें, Jharkhand टीम के गठन के लिए दो मई से बरियातू एस्ट्रोटर्फ मैदान में कैंप लगाया गया था। कैंप में कुल सत्ताईस खिलाड़ी शामिल थे, जिनमें अठारह का चयन टीम में किया गया है। हॉकी Jharkhand कार्यालय में महासचिव विजय शंकर सिंह और सी ई ओ रजनीश कुमार ने टीम की घोषणा की और खिलाड़ियों को किट प्रदान किया। Jharkhand के स्कूलों में उधार लेकर परोसा जा रहा मिड डे मील। एक तरफा जहां Jharkhand के सरकारी प्रारंभिक स्कूलों में मिड डे मील योजना के संचालन के लिए राशि अब तक सरकार की ओर से मुहैया नहीं कराई गई है, तो वहीं दूसरी तरफ मिड डे मील बनाने वाली रसोइया को पिछले पाँच महीने से वेतन नहीं मिल पाया है। बता दें, अपनी साड़ी के पल्लू से आंखों को आंसू पोंछती फुलमती देवी का कहना है कि वो पिछले पंद्रह साल से नौनिहालों के लिए मिड डे मील के तहत खाना बना रही है। उम्मीद लगाई रहती है कि अब सरकार की तरफ से वेतन मिलेगा। भले ही सरकार की तरफ से राशन के लिए पैसा नहीं मिलता हो, लेकिन इस बात का एहसास हम बच्चों को नहीं होने देते और उधार लेकर भी स्कूल आए इन बच्चों का पेट भरते हैं। जैक बोर्ड दसवीं और बारहवीं की परीक्षा का मूल्यांकन कार्य शुरू। Jharkhand एकेडमिक काउंसिल की ओर से ली गई मैट्रिक व इंटर के कॉपियों का मूल्यांकन कार्य शुरू हो चुका है। इस बार जमशेदपुर में कुल सात मूल्यांकन केंद्र बनाए गए हैं। मैट्रिक के लिए चार व इंटर के लिए तीन मूल्यांकन केंद्र बनाए गए। बता दें, जिले के करीब एक हज़ार पचास शिक्षक शिक्षिकाओं को कॉपियों के मूल्यांकन कार्य में शामिल होने के लिए जैक की ओर से ज्वाइनिंग लेटर दिया गया है। जैक सूत्रों के अनुसार इस बार जून के तीसरे सप्ताह मैट्रिक व इंटर का रिजल्ट जारी होने की संभावना है। चुनाव ड्यूटी में लगे कर्मियों के लिए मानदेय निर्धारित। Jharkhand में पंचायत चुनाव के कार्य में प्रतिनियुक्त किए जाने वाले कर्मियों के लिए राज्य सरकार ने मानदेय एवं यात्रा भत्ता तय कर दिया है। इसके तहत मानदेय के साथ साथ भोजन व नाश्ता के लिए दो सौ पचास रुपये तथा देर रात्रि तक काम करने के भी मानदेय दिया जाएगा। पंचायत चुनाव के कार्य में लगे सेक्टर पदाधिकारी, जोनल मजिस्ट्रेट और पेट्रोलिंग पदाधिकारी को बाईस सौ रुपये मानदेय तय है। इसी प्रकार पीठासीन पदाधिकारी को प्रतिदिन पाँच सौ रुपये, मतदान पदाधिकारी को प्रतिदिन तीन सौ पचहत्तर रुपये, मतगणना पर्यवेक्षक को प्रतिदिन पाँच सौ रुपये दिए जाएंगे। Jharkhand पंचायत चुनाव, प्रत्येक मतदाता को मिलेंगे चार चार बैलेट पेपर। त्रिस्तरीय पंचायत चुनाव के तहत पहले चरण की सीटों पर शनिवार को होने वाले मतदान में प्रत्येक मतदाता को चार चार बैलेट पेपर अलग अलग रंग के मिलेंगे। ये चारों बैलेट पेपर अलग अलग पदों के होंगे। वहीं मतदाताओं को नोटा का विकल्प नहीं मिलेगा। बता दें, मतदाताओं को किसी न किसी उम्मीदवार को अनिवार्य रूप से वोट देना ही होगा। वोट नहीं देने पर मतपत्र वैध नहीं माना जाएगा। बता दें, ग्राम पंचायतों के सदस्य के लिए सफ़ेद क्रीम रंग का पेपर, वहीं ग्राम पंचायतों के मुखिया पद के लिए हल्का गुलाबी, पंचायत समिति के सदस्य के लिए हल्का हरा, जिला परिषद के सदस्य पद के लिए हल्का पीला बैलेट पेपर होगा। निशिकांत दुबे ने दागा ट्वीट, लंदन भागने की फिराक में प्रेम भैया। भाजपा सांसद निशिकांत दुबे Jharkhand के मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन पर खासे आक्रामक हैं। चुनाव आयोग की संभावित कार्रवाई से लेकर सी एम हेमंत सोरेन के करीबियों को वे लगातार भ्रष्टाचार के मसले पर घेर रहे हैं, साथ ही नए नए खुलासे भी कर रहे हैं। बीते दिन हेमंत सोरेन के भाई बसंत सोरेन पर भारत निर्वाचन आयोग द्वारा जनप्रतिनिधित्व अधिनियम के तहत केस करने का दावा करने के बाद आज उन्होंने भ्रष्टाचार के संगीन आरोपों में घिरी आई ए एस पूजा सिंघल मामले में फिर से एक पर एक कई ट्वीट कर सियासी भूचाल ला दिया है।
ई डी ने अपने रिमांड में सुमन कुमार के बयान के अनुसार यह तो कहा कि कुछ पैसे पूजा सिंघल के हैं, बाकी पैसे राजा के तो नहीं जो जिला खनन पदाधिकारियों ने भेजा। प्रेम भैया लंदन भागने की फिराक में और चौबे भैया दिल्ली में मैनेज करना है। पहली बार पंचायत चुनाव के दौरान हेलीकॉप्टर का नहीं होगा इस्तेमाल। नक्सल प्रभावित पलामू प्रमंडल में दो दशक बाद पहली बार चुनाव में माहौल बदला हुआ दिख रहा है। Jharkhand गठन के बाद यह पहला मौका है जब मतदान कार्य में लगे कर्मियों को क्लस्टर तक पहुंचने व वापस लाने के लिए हेलीकॉप्टर का उपयोग नहीं किया जा रहा। हालांकि विशेष परिस्थिति के लिए हेलीकॉप्टर तैयार रहेंगे। साथ ही चुनाव के दिन मतदान कार्य पर आकाश मार्ग से निगहबानी की तैयारी है। इसके लिए बनाए गए हेलीपैडों पर संदेश मिलने पर चौपर पहुंचाने की तैयारी है। आई ए एस पूजा फिर बेहोश हो गई, ई डी ने बुलाया डॉक्टर। भ्रष्टाचार के संगीन आरोपों में घिरी Jharkhand की आई ए एस अधिकारी पूजा सिंघल की तबीयत बिगड़ गई है। ई डी के रिमांड में पूछताछ के दौरान चक्कर आने से वह बेहोश हो गई। उनका ब्लड प्रेशर बढ़ गया। डॉक्टरों की टीम मौके पर पहुंचकर उनका इलाज कर रही है। बता दें, पूजा सिंघल का इलाज करने वाले डॉक्टर ने मीडिया को बताया है कि उनका बी पी एक सौ चौवालीस के करीब है। हालात सामान्य है, थोड़ी मानसिक चिंता है जिसके चलते पूजा सिंघल परेशान है। रांची में कटहल मोड़ के पास स्कूल बस में लगी आग। रांची के कटहल मोड़ के पास एक चलती स्कूल बस में आग लग गई है। चालक को उतरकर भागना पड़ा, इससे चालक को जान बची। हालांकि बस में चालक के अलावा कोई बच्चे या स्टाफ नहीं था, इससे एक बड़ा हादसा टल गया। क्योंकि बच्चों के बैठे रहते और आग लगती तो बड़ा हादसा हो सकता था। रांची में चलती कार में नाबालिग लड़की से सामूहिक दुष्कर्म। रांची में नाबालिग लड़की को अगवा कर दुष्कर्म करने के आरोप में पांच युवकों को गिरफ्तार किया गया है। लड़की ने पुलिस को बताया कि इन लोगों ने ग्यारह मई की रात को धुरवा के रिंग रोड से उसे जबरदस्ती अपनी कार में बिठाया था। रांची पुलिस ने इस मामले में शुक्रवार को सभी आरोपितों को धर दबोचा है। बता दें, रांची के रातू थाना क्षेत्र में एक लड़की के साथ सामूहिक दुष्कर्म किया गया है। ई डी ने हाई कोर्ट में कहा, पूजा से मिले हड़कंप मचाने वाले दस्तावेज। Jharkhand के मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन की मुश्किलें और बढ़ सकती है। हेमंत सोरेन और उनके रिश्तेदार व करीबियों से जुड़ी सेल कंपनियों के मामले में सुनवाई के क्रम में प्रवर्तन निदेशालय ई डी ने Jharkhand हाई कोर्ट में कहा है कि भ्रष्टाचार के संगीन मामले में Jharkhand आई ए एस पूजा सिंघल के ठिकानों पर हुई छापेमारी में बहुत अलार्मिंग डॉक्यूमेंट हाथ लगे हैं, जिसे एजेंसी कोर्ट को दिखाना चाहती है। इस मामले में सुनवाई करते हुए जज ने कहा कि हम ये दस्तावेज जरूर देखना चाहेंगे। इसे सीलबंद लिफाफे में हाई कोर्ट के रजिस्ट्रार जनरल के जरिए अदालत में जमा कराए।
राज्यसभा चुनाव से पहले बदल सकता है विधानसभा का गणित। Jharkhand में राज्यसभा चुनाव के पहले राजनीतिक उथल पुथल बड़े पैमाने पर संभावित है। इसका असर प्रमुख राजनीतिक दलों की विधानसभा की मौजूदा स्थिति पर भी पड़ेगा। फिलहाल भाजपा विधायक दल के नेता बाबूलाल मरांडी के साथ साथ मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन, उनके भाई विधायक बसंत सोरेन, भाजपा के विधायक समरी लाल की सदस्यता को लेकर अलग अलग मामले चल रहे हैं। बता दें, बाबूलाल मरांडी को चुनाव आयोग ने बतौर भाजपा विधायक मान्यता प्रदान कर दिया है, लेकिन विधानसभा सचिवालय अभी भी उन्हें Jharkhand विकास मोर्चा का ही विधायक मानता है। ट्रॉफी टी शर्ट घोटाले की जांच को ए सी बी जमशेदपुर में। Jharkhand में बहुचर्चित ट्रॉफी टी शर्ट गीत संगीत व साज सजा घोटाले की जांच कर रही Jharkhand पुलिस की भ्रष्टाचार निरोधक ब्यूरो की टीम जमशेदपुर में है। इस घोटाले की जांच के लिए एक दिन पहले ही गुरुवार को जमशेदपुर पहुंची तीन सदस्यीय टीम ने ट्रॉफी टी शर्ट सप्लाई करने वालों से पूछताछ भी शुरू कर दी है। बता दें, जमशेदपुर के सिंदगोड्डा मेन रोड स्थित लाला इंटरप्राइजेज ने राज्य स्थापना दिवस पर ट्रॉफी की सप्लाई की थी। अनामिका गौतम को सुप्रीम कोर्ट का नोटिस। देवघर जमीन खरीद मामले में भाजपा सांसद निशिकांत दुबे की पत्नी अनामिका गौतम को सुप्रीम कोर्ट ने नोटिस जारी किया है। सुप्रीम कोर्ट ने देवघर जमीन खरीद मामले में भाजपा सांसद निशिकांत दुबे की पत्नी अनामिका गौतम को नोटिस जारी किया। हाई कोर्ट के आदेश के खिलाफ राज्य सरकार से सुप्रीम कोर्ट में एस एल पी दाखिल की है। इस पर सुनवाई करते हुए जस्टिस संजय किशन कौल और जस्टिस एम एम सुंदरेश की खंडपीठ ने अनामिका गौतम को नोटिस जारी किया है। बारात से लौट रही कार पेड़ से टकराई, आर्मी जवान सहित दो की मौत, चार घायल। गिरिडीह के बगोदर थाना क्षेत्र के सरिया रोड अंतर्गत ढिबरा के पास शुक्रवार सुबह में हुई भीषण सड़क दुर्घटना में दो लोगों की मौत हो गई, जबकि चार लोग गंभीर रूप से घायल हो गए। मृतकों में आर्मी के एक जवान भी शामिल है। मिली जानकारी के अनुसार अनियंत्रित कार पहले रोड किनारे स्थित पेड़ से टकरा गई और फिर पलटी कर गई। रिम्स की कार्यशैली से हाई कोर्ट नाराज। Jharkhand के प्रसिद्ध सरकारी अस्पताल में इलाज की दयनीय स्थिति को लेकर स्वतः संज्ञान से दर्ज जनहित याचिकाओं पर Jharkhand हाईकोर्ट में शुक्रवार को सुनवाई हुई। Jharkhand हाईकोर्ट के chief justice doctor Ravi Ranjan व जस्टिस सुजीत नारायण प्रसाद की खंडपीठ ने वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के माध्यम से सुनवाई कर रिम्स की कार्यशैली पर नाराजगी जताई है। खंडपीठ ने रिम्स की ओर से दायर रिव्यू पिटीशन को खारिज करते हुए पचास हजार रुपये का जुर्माना लगाया। रिम्स निदेशक को शो काज भी किया है। इसके साथ ही अदालत ने पूछा कि क्यों नहीं आपके खिलाफ अवमानना की प्रक्रिया शुरू की जाए।
Hemant Soren mining lease मामले में सत्रह मई को सुनवाई। Jharkhand हाई कोर्ट में सीएम हेमंत सोरेन के माइंस लीज आवंटित मामले में सीबीआई से जांच कराने को लेकर दायर जनहित याचिका पर शुक्रवार को सुनवाई हुई। Chief justice doctor Ravi Ranjan व जस्टिस सुजीत नारायण प्रसाद की खंडपीठ में इस मामले की सुनवाई की गई। अब सत्रह मई को स्पेशल बेंच इस मामले में सुनवाई करेगी। अदालत नहीं बैठने के कारण पिछली सुनवाई टल गई थी। रघुवर दास समेत भाजपा के पूरे कार्यकाल की जांच कराएगी Jharkhand सरकार। झामुमो ने कहा है कि रघुवर दास के पाँच वर्ष के कार्यकाल समेत Jharkhand अलग राज्य गठन से लेकर अब तक भाजपा सरकार के समस्त कार्यकाल की जांच सरकार कराएगी। यह बात झामुमो के वरिष्ठ नेता सुप्रियो भट्टाचार्य एवं विधायक सुदिव्य कुमार सोनू ने प्रेस कॉन्फ्रेंस में कही। उन्होंने कहा कि रघुवर कह रहे हैं कि हमारी सरकार ने पूजा सिंघल को क्लीन चिट नहीं दी, बल्कि अधिकारियों ने दी। इससे बड़ी हास्यास्पद बात और क्या हो सकती है। झामुमो नेताओं ने कहा कि रघुवर जी दावा करते हैं कि ये हमारे समय का पैसा नहीं है, यह ढाई साल के अंदर का पैसा है। ऐसे में उन्हें नोटों का सीरीज भी मालूम होगा और उन्हें जरा यह भी बता देना चाहिए। भाजपा ने सीएम हेमंत पर भ्रष्टाचार में शामिल होने का लगाया आरोप। भाजपा नेताओं ने मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन पर भ्रष्टाचार में शामिल होने की शिकायत लेकर राज्यपाल रमेश बैस से गुरुवार को मुलाकात की। भाजपा अध्यक्ष दीपक प्रकाश के नेतृत्व में पूर्व सीएम रघुवर दास और बाबूलाल मरांडी के साथ भाजपा नेताओं ने राजभवन पहुंचकर श्री सोरेन के खिलाफ आरोप पत्र सौंपे। साथ ही हेमंत सोरेन की सदस्यता रद्द करने की मांग भी की है। बता दें, उनकी पत्नी कल्पना सोरेन द्वारा अरगोड़ा में खरीदी गई जमीन में सीएनटी एक्ट के उल्लंघन एवं मनी लॉन्ड्रिंग का आरोप लगाया। इधर पूर्व सीएम रघुवर दास ने कहा है कि दो हज़ार नौ में मुख्यमंत्री की पत्नी कल्पना सोरेन ने अरगोड़ा में तेरह कट्ठा और सत्रह कट्ठा जमीन दो अलग अलग डीड से खरीदी थी। धन्यवाद। यदि आप चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर बगल का बेल आइकन दबाइए। साथ ही साथ वीडियो को एक लाइक कर अपने दोस्तों के साथ शेयर करना ना भूलें। साथ ही साथ आप हमें कमेंट बॉक्स में अपना फीडबैक अवश्य दें। Thank you.